PM मोधी और नितिन गटकरी के बीच तना तनी किसी से छिपी नहीं है BJP में अधिकतर लोग PM मोधी को पसंद नहीं करते हैं और वे नितिन गटकरी को PM का चहरा मानते हैं इस वजह से PM मोधी गटकरी को नीचा दिखाने की कोशिश करते रहते हैं लेकिन अब नितिन गटकरी भी सक्त हो गए हैं और मोधी जी के सामने बेरुखी दिखाने से नहीं गत्राते हैं ऐसे में साफ है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और नितिन गटकरी के बीच की दूरियां बढ़ने लगी हैं खबरे कुछ ऐसी हैं कि मोदी और गटकरी के बीच सब कुछ ठीक नहीं है. Нितिन गटकरी कई बार ऐसे बयान दे चुके हैं, जिनसे पताचलता है कि वो मोदी और भाजपा के काम करने की तरीके से पूरी तरह इत्थफाक नहीं रखते हैं. इस वज़े से वो मोदी जी की कुरसी के लिए खत्रा बनते जा रहे हैं इसलिए गटकरी पीएम मोदी की आँखों में खटकने लगे हैं इसका ताजा उधारण 16 अगस्त को आयोजित अटल बिहारी वाजपई जी की पुर्णिति थी कारिक्रम में देखने को मिला इसमें मोदी जी को नितिन गटकरी ने नमस्ते तक नहीं किया इतना ही नहीं जब बीजेपी के तमाम बड़े नेता मोदी जी के सामने हाथ जोड़कर नमस्ते कर रहे थे गटकरी ने मुह तक फेद लिया पहले आप ये वीडियो देखिये क्या आपको नजर आए पीएम मोधी को लेकर गटकरी के बदले तेवर ना तो गटकरी जी ने मोधी को देखा न मुस्कुराए उल्टा मोधी के आते ही मूँ फेर लिया ये तस्वीरें बया कर रही है कि भाजपा बट रही है भाजपा के नेताओं की आँखों में अब पीएम मोधी खटकने लगी है इसके अलावा एक दिन पहले ही चंद्रयान 3 की सफल लेंडिंग पर गटकरी ने इस रोव ज्यानकों को पोन कर ना केवल बधाई दी बलकि उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग भी करवाई ऐसा पहने केवल पीएम मोधी ही किया करते थी देखिये वीडियो की सिर्फ हम नहीं कह रहे हैं सोशल मीडिया पर लोग खुद कह रहे हैं कि अब बीजेपी में मोधी राज के उल्टे दिन शुरू हो गए है गटकरी का इशारा साफ है कि अब उनका निशाना पीएम मोधी की पुरसी है बीते साल से ही ऐसी खबरें आ रही है कि बीजेपी आला कमान और गटकरी के बीच सब कुछ ठीक नहीं है और हाल का ये वीडियो इस बात की पुष्टी करता है कि अब पीएम मोधी और गटकरी में आर या पार की होने जा रही है इन सब के बीच अगर आपका भी ये सवाल है कि क्या मौजूदा हालात में भाजपा के दो तुकडे हो चुके है तो इसका जवाब है कि भाजपा और पीएम मोधी की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है पीएम भाजपा के दिगज नेताओं की आखों में खटकने लगे है